Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवन का TransportationinAnimalsandPlants। लेकिन उससे पहले जरा मोटू लाल और छज्जूमल के पास चलते हैं।
संडे हो या मंडे, रोज खाओ अंडे, मैं हूँ मोटू लाल, मेरा गला है बहुत सुरीला। अरे छज्जूमल भैया, जरा अंडे दे दो मुझे। आलू लला भिंडी लले। अरे मोटू लाल, तुम्हें पता नहीं है हमारे शहर का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम कितना ख़राब है, अंडे आ ही नहीं पाते मेरी दुकान तक। अरे छज्जूमल भैया, आप मुझे पागल बनाने की कोशिश मत करो। अंडों का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम से क्या लेना देना है? आलू लले भिंडी लले। अरे मोटू लाल, मैं कोई खुद थोड़ा मुर्गियां पालता हूँ। जिस फार्म के अंदर मुर्गियों को लोग पालते हैं वहाँ से अंडे मेरी दुकान तक आते हैं। अब उन दुकान तक अंडों को कौन लेकर आता है? एक ट्रक वाले भैया। लेकिन वो जो ट्रक वाले भैया हैं वो हमारे शहर के अंदर आ ही नहीं पा रहे हैं, क्योंकि हमारे शहर की सड़कें बहुत ख़राब हैं। अरे अरे छज्जूमल भैया, मैं कोई बेवकूफ़ नहीं हूँ। आपको पता है मैं अपनी क्लास में फर्स्ट आता हूँ। लेकिन अब मेरे दिमाग के अंदर एक और सवाल आ रहा है कि आखिरकार हमारी बॉडी के अंदर भी कोई ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, और अगर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है तो वो काम कैसे करता है? चलो मन्नू भैया से ही पूछ लेता हूँ, उन्हें सब पता है।
मोटू लाल, बिल्कुल, हम ह्यूमन बीइंग्स के पास भी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होता है, इनफैक्ट प्लांट्स के पास भी होता है। लेकिन क्या चीज़ ट्रांसपोर्ट करती है हमारी बॉडी? देखो, प्लांट्स और एनिमल्स दोनों को जिंदा रहने के लिए फूड, ऑक्सीजन, वाटर, इन सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। हमारी बॉडी अच्छे से फंक्शन कर पाए, वर्क कर पाए, इसके लिए हमें इन सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो अब इन सारी चीज़ों को हमारे शरीर के अंदर अलग-अलग पार्ट्स तक पहुंचाने का काम जो सिस्टम करता है उससे ही हम लोग बोलते हैं ह्यूमन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम।
ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है।
अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीज़ें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूँ।
तो यहाँ पर ह्यूमन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो है ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम। देखो सर्कुलेटरी सिस्टम कैसे वर्क करता है, आपको हमारी बॉडी के अंदर हर जगह ऐसी नसें दिख जाएंगी। ये जो नसें हैं हम इन्हें इंग्लिश में बोलते हैं ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स भी दो टाइप की होती हैं, एक होती हैं वेन और एक होती हैं आर्टरी। अब आर्टरी क्या होती है, वेन क्या होती है, हम जानेंगे थोड़ी देर में। लेकिन इसके साथ साथ जो हार्ट होता है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हार्ट क्या करता है, ऐसे पंप करता रहता है ब्लड को अलग-अलग जगह में हमारी बॉडी के अंदर। तो ब्लड ही वो चीज़ है जिसकी हेल्प से हमारे पूरे शरीर के हर एक पार्ट को न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। न्यूट्रिएंट्स मतलब कि खाने की जो इंपॉर्टेंट ताकतवर चीज़ें होती हैं वो, साथ में ऑक्सीजन मिलती है, वाटर मिलता है। तो यहाँ पर जो ब्लड है वही एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और ब्लड को हर जगह ले जाने का काम कौन कर रही हैं, हमारी ब्लड वेसल्स। और ब्लड वेसल्स कितने टाइप की हैं, दो टाइप की, वेन और artery. All multicellular organism have a specialised system to transport nutrients. हर एक मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के पास ये न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसपोर्ट करने का सिस्टम होता है। अभी जैसे हमने ह्यूमन बींग्स का देखा, ऐसे ही कैट का भी, डॉग का भी, हर किसी के पास अलग-अलग ऐसा सिस्टम होता है। साथ ही में जो भी हमारे सेल्स वेस्ट मटेरियल बनाते हैं, इसको भी एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का सिस्टम हमारे अंदर होता है। इस पूरे सिस्टम को जो अभी हमने ऊपर देखा, इसे बोलते हैं हम लोग ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम। अब जो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं उन्हें हम लोग देखते हैं। सबसे पहला है ब्लड, फिर है ब्लड वेसल्स। ब्लड क्या है, ब्लड के अंदर सारे खाने पीने के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ऑक्सीजन होती है, बिल्कुल ब्लड के अंदर ही मिल जाती है ऑक्सीजन। कुछ एक स्पेशल तरीके की पावर होती है ब्लड के पास। वो क्या स्पेशल तरीके की पावर होती है जिससे ऑक्सीजन ब्लड के अंदर मिल जाती है, वो भी हम जानेंगे। ब्लड वेसल्स जो कि अलग-अलग जगह पर हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होती हैं। और हार्ट, हार्ट क्या करता है, ब्लड को पंप करता है। जैसे आप में से कितने बच्चों ने हैंड पंप देखा है अगर गांव में गए हो तो, कैसे करते हैं उसको, यूं यूं पुल करते हैं और फिर उससे पानी निकलता है। कुछ इसी तरीके से जो हमारा हार्ट है वो पंप होता रहता है और चारों तरफ हमारी बॉडी के अंदर ब्लड को भेजता रहता है। तो अब हम एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं ब्लड के बारे में। ब्लड क्या होता है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। हमारी बॉडी के अंदर जो हर जगह कनेक्शन का काम करता है वो ब्लड करता है।
और इसको पंप कौन करता है? हमारा हार्ट। ब्लड के क्या-क्या फंक्शन होते हैं? देखो, ब्लड ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन को और जो डिफरेंट डिफरेंट न्यूट्रिएंट होते हैं उन सब को हमारी बॉडी के अंदर। सबसे पहले जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, जो भी आप खाने पीने की चीज़ खाते हो, जैसे मैंने कोई लड्डू खाए, अब मैंने लड्डू खा लिए, लड्डू खाने के बाद वो कहाँ पर जाएंगे? मेरे स्टमक के अंदर। स्टमक से फिर वो आगे जाएंगे स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। जब वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जाएंगे तो जो भी लड्डुओं के अंदर न्यूट्रिएंट्स होंगे, ताकत की चीज़ें होंगी, उसे वो एब्जॉर्ब कर लेगी। अब एब्जॉर्ब करने के बाद इन न्यूट्रिएंट्स को कहाँ पर लेके जाएगी स्मॉल इंटेस्टाइन? उनको ब्लड के अंदर मिक्स कर देगी। और फिर ये जो ब्लड है ये तो हमारी पूरी बॉडी के अंदर ऊपर से लेके नीचे तक जाता ही है। तो इस तरीके से जो लड्डू से मिलने वाली शक्ति होगी वो मेरे पूरे बॉडी के अंदर चली जाएगी। साथ ही में ब्लड से वेस्ट भी ट्रांसपोर्ट होता है और वेस्ट को हम लोग रिमूव भी कर सकते हैं ब्लड की हेल्प से। ब्लड हमारी बॉडी को एक और चीज़ से प्रोटेक्ट करता है। क्या कभी आपके साथ खेलते में ऐसे चोट लगी है? जिस जिस बच्चे के ऐसे चोट लगी है फटाफट कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि आपके कहाँ पर लगी है, हाथ में लगी है या पैर में लगी है। और कुछ समय बाद ये देखो कुछ इस तरीके का निशान बन जाता है चोट पे। अब ये जो चोट है ये कुछ समय बाद ठीक कैसे हो गई और आपका खून आना बंद हो जाता है? तो यहाँ पर ब्लड के अंदर एक स्पेशल तरीके की चीज़ होती है जिसकी वजह से जो हमारी चोट है वो ठीक होने लगती है बहुत जल्दी। तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं कि ब्लड जो है हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम लूजिंग ब्लड। ब्लड ही प्रोटेक्ट कर रहा है कि और ज़्यादा ब्लड ना निकले, नहीं तो अगर ये चोट ठीक ना हो तो खून निकलता रहे निकलता रहे तो क्या होगा, सारा खून खत्म हो जाएगा और हमारी डेथ हो जाएगी। तो ब्लड क्या करता है, एक क्लॉट बना देता है। क्लॉट क्या होता है, यहाँ पर ये जो आपको दिख रहा है ऊपर ऊपर, इस चीज़ को बोलते हैं हम लोग क्लॉट। जहाँ पर भी हमें चोट लगी होती है आपने देखा होगा इस टाइप का क्लॉट बन जाता है और फिर वहाँ से और ज़्यादा खून नहीं आता। जो ब्लड है एक स्पेशल टाइप का सब्सटेंस कंटेन करता है जो कि एक और चीज़ में हेल्प करता है हमारी बॉडी की, वो है टेम्परेचर को मेंटेन करने में। आपकी बॉडी का ज़्यादा टेम्परेचर ना हो, आपकी बॉडी के अंदर कम टेम्परेचर ना हो, इस चीज़ में भी ब्लड मदद करता है। देखो कितनी सारी जगह ब्लड मदद कर रहा है। सबसे पहले ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स ले जाता है, वेस्ट मटेरियल को भी निकालने में हेल्प करता है, ठीक है, ये देखो वेस्ट मटेरियल को भी निकालता है। साथ में अगर आपको चोट लग जाए तो उस चोट को ठीक करने का काम भी करता है ब्लड। और कभी-कभी जब आपको ज़्यादा गर्मी लग रही होती है तो आपका बॉडी का टेम्परेचर कम करने में भी ब्लड मदद करता है। अब ब्लड के अंदर आखिर ऐसी स्पेशल पावर्स आती कहाँ से हैं, तो पढ़ते हैं हम लोग कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड के बारे में। ब्लड का जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है ब्लड प्लाज्मा, यानी कि एरिथ्रोसाइट। अब ये जो ब्लड प्लाज्मा होता है यानी कि एरिथ्रोसाइट, ये लिक्विड सब्सटेंस होता है जो कि हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होता है।
जो ब्लड प्लाज्मा है ये वाटर, सॉल्ट, फैट, प्रोटीन और शुगर का बना हुआ होता है। ऑलमोस्ट 55% हमारे ब्लड के अंदर ब्लड प्लाज्मा ही होता है। ब्लड प्लाज्मा क्या होता है? रेड कलर का होता है क्योंकि इसके पास एक स्पेशल पिगमेंट होता है। अब ये पिगमेंट क्या होता है? मतलब कि एक स्पेशल टाइप की चीज़ होती है इसके पास, जिसे हम लोग बोलते हैं हीमोग्लोबिन। अब ये जो हीमोग्लोबिन है ना, ये स्पेशल क्यों है? क्योंकि हीमोग्लोबिन की मदद से ही हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन कैरी कर पाता है ब्लड। तो ब्लड को ऑक्सीजन कैरी करने में कौन हेल्प करता है? हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन की वजह से ही फिर ऑक्सीजन एक जगह से दूसरे पार्ट में हमारी बॉडी के अंदर जा पाती है। तो आपको याद रखना है कि ब्लड प्लाज्मा के पास एक स्पेशल पिगमेंट है जिसका नाम है हीमोग्लोबिन, जो कि मदद करता है ऑक्सीजन कैरी करने में हमारे ब्लड की। फिर आते हैं वाइट ब्लड सेल, जिनको ल्यूकोसाइट भी बोलते हैं। अब ये जो वाइट ब्लड सेल्स हैं ये इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करते हैं हमारी बॉडी को। बहुत ही कम अमाउंट के अंदर ये प्रेजेंट होते हैं। अगर असलियत में हम लोग देखें तो ऑलमोस्ट ये 1% ही प्रेजेंट होते हैं। आप पूरे ब्लड को अगर देखोगे तो उसके सिर्फ 1% ही ये प्रेजेंट होते हैं ल्यूकोसाइट, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं। कैसे? देखो ना, यहाँ पर हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने का काम कर रहे हैं, इन्फेक्शन से लड़ने का काम कर रहे हैं। जैसे कि कोई वायरस या बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है तो उससे लड़ने का काम करते हैं ये। फिर आते हैं ब्लड प्लेटलेट्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ब्लड प्लेटलेट्स किस लिए काम आते हैं आपके? कभी आपके खेलते में चोट लगी है, बिल्कुल लगी होगी, तो वहाँ पर आप कुछ टाइम बाद देखते होगे कि वो चोट अपने आप थोड़ी देर में बंद हो गई और अब वहाँ से खून नहीं निकल रहा। तो ये सारा काम कौन परफॉर्म कर रहा है? ब्लड। और ब्लड के अंदर जो एक स्पेशल चीज़ है ब्लड प्लेटलेट, वो ये काम परफॉर्म कर रही है। तो कभी भी अगर आपको चोट लगती है तो और वहाँ से ब्लड ना निकले, इस चीज़ को रोकता कौन है? ब्लड प्लेटलेट। कैसे रोकता है? By the formation of blood clot. Blood clot बन जाता है वहाँ पर। ब्लड क्लॉट कुछ नहीं है, ये देखो यहाँ पर जहाँ पर चोट लगी है वहाँ पर ऐसे कुछ ऊपर ऊपर आपने देखा होगा ब्लड का ऐसे ऐसे कुछ कुछ ऊपर ऊपर पार्ट डिपॉजिट हो जाता है, इसे ही हम लोग क्लॉट बोलते हैं। ठीक है, आई होप अब आपको क्लियर होगा कि ब्लड प्लेटलेट्स का भी क्या काम होता है। अब बात करते हैं ब्लड वेसल्स का। ब्लड की तो बात कर ली, कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेकिन ब्लड को हमारी पूरी बॉडी के अंदर कौन लेकर जाती हैं? Blood vessels. ब्लड वेसल एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जो कि हमारी बॉडी के अंदर ब्लड को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करती हैं। अब ट्यूब लाइक से मेरा मतलब क्या है? क्या आपने कभी इस टाइप के पाइप देखे हैं? इन पाइप्स की हेल्प से आपको पानी एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में बहुत मदद होती है। कुछ इसी तरीके से जो हमारी बॉडी के अंदर ब्लड वेसल्स हैं वो एक जगह से दूसरी जगह ब्लड को ट्रांसपोर्ट करती हैं। बस इनका काम यही होता है। और जो ब्लड वेसल्स हैं वो भी थ्री टाइप की होती हैं। फर्स्ट आर्टरीज, देन वेन्स, उसके बाद तीसरी होती है कैपिलरीज। सबसे पहले आर्टरीज को देखते हैं। देखो जो आर्टरी हैं वो generally oxygen rich blood carry करती हैं, मतलब वो वाला ब्लड जिसके अंदर ऑक्सीजन होती है। कौन कैरी करती हैं? आर्टरीज उस ब्लड को कैरी करती हैं। अच्छा, जो आर्टरीज होती हैं वो जनरली थिक होती हैं और इलास्टिक जैसी होती हैं कुछ कुछ। तो यहाँ पर ये जो इलास्टिक वाला फंक्शन है और ये जो थिक है आर्टरीज, ये इस वजह से हैं to tolerate high pressure of the blood. जो ब्लड है बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर के अंदर आता है तो आर्टरी फट ना जाए, इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा थिक होती हैं और इलास्टिक होती हैं। ठीक है, अब आर्टरीज के अंदर एक एक्सेप्शन है जिसे आपको हमेशा याद रखना है, वो है पल्मोनरी आर्टरी। जो पल्मोनरी आर्टरी है ये ऐसी इकलौती आर्टरी है हमारी बॉडी के अंदर जो कैरी करती है कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड। बाकी जितनी भी आर्टरीज हैं वो कैसा ब्लड कैरी करती हैं? ऑक्सीजन रिच ब्लड। सिर्फ एक एक्सेप्शन है, वो क्या है? Pulmonary artery. अब बात करते हैं वेन्स की। देखो वेन्स जनरली कैरी करती हैं carbon dioxide rich blood, C O two rich blood. मतलब कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड कहाँ पर होता है? वेन्स के अंदर। ऑक्सीजन रिच ब्लड कहाँ पर होता है? आर्टरीज के अंदर। ये जो होती हैं वेन्स, ये काफ़ी थिन होती हैं, बहुत पतली पतली होती हैं, नॉन इलास्टिक वेसल्स होती हैं। ठीक है, और ये वेल्व्स को भी पोजेस नहीं करती। थोड़ा आसान भाषा में समझते हैं। देखो, क्या आप यहाँ पर मेरे हाथ पर देख सकते हो ये ब्लू ब्लू कलर की नसें? तो ये इतनी पतली होती हैं, ये जो ब्लू ब्लू कलर की नसें हैं, यही हमारी वेन्स है। आप अपने हाथ को भी ऐसे टाइटली क्लोज करके देख सकते हो, नोटिस कर सकते हो कि आपको ऐसा कुछ ब्लू ब्लू कलर की नसें दिखेंगी। यही हमारी वेन्स होती हैं, इतनी पतली होती हैं कि आपको देखो क्लियरली दिख रहा है। ये जनरली कैसी होती हैं? थिन होती हैं और इसी वजह से हमें दिख पाती हैं इतने ईजीली। लेकिन वेन्स के अंदर भी एक बहुत बड़ी एक्सेप्शन है। सारी वेन्स कैरी करती हैं कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को, लेकिन सिर्फ एक ऐसी वेन है जिसका नाम है पल्मोनरी वेन, वो कैरी करती है ऑक्सीजन रिच ब्लड को। तो हमने आर्टरी में एक एक्सेप्शन देखा था, वो क्या थी? पल्मोनरी आर्टरी, जो कैरी कर रही थी कैसा? सी ओ टू रिच ब्लड को। और वेन्स के अंदर एक एक्सेप्शन देखा जो क्या है? पल्मोनरी वेन, जो क्या कैरी कर रही है? ऑक्सीजन रिच ब्लड। बल्कि और जितनी भी वेन्स है वो कैसा ब्लड कैरी करती हैं? कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को। आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। आर्टरीज और वेन्स की जो ये एक्सेप्शंस बताई हैं मैंने, इनको आप ज़रूर से लर्न कर लेना, ये एग्जाम में आती ही आती हैं। अब बात करते हैं कैपिलरीज की। देखो जो ये आर्टरी है और वेन है, ये काफ़ी बड़ी-बड़ी होती हैं, तो हमारे शरीर के अंदर जो छोटी-छोटी जगहें हैं वहाँ तक ये नहीं पहुँच पाती। तो वहाँ तक क्या होती हैं, ये छोटा-छोटा बन जाती हैं जब ये आर्टरीज और वेन्स, तो क्या कहलाती हैं? ये कहलाती हैं कैपिलरी। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो आर्टरी कितनी बड़ी है, तो ये छोटे पार्ट के अंदर नहीं जा पा रही, तो ये क्या हो गई, ये बिल्कुल छोटा-छोटा इसने अपने आप को डिवाइड कर लिया है। तो क्या कह रहे हैं हम इसे? हम कहते हैं इसे कैपिलरी।
और फिर आगे जाकर ये कैपिलरी वेन के अंदर कन्वर्ट हो गई है। कैपिलरी क्या होती है? थिन वॉल्ड ब्लड वेसल, मतलब कि बहुत पतली पतली होती हैं ये। कैपिलरीज का काम एक ही है, आर्टरीज और वेन्स को कनेक्ट करना। और कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं जनरली कैपिलरीज? वहाँ पर जहाँ पर आर्टरीज और वेन्स नहीं होती। क्लियरली आपको ये चीज़ अब समझ में आ गई होगी। तो मतलब कैपिलरीज क्या है? छोटी छोटी आर्टरी और वेन. आर्टरी और वेन का जो स्मॉलर वर्जन हो गया वो हमारी कैपिलरीज हो गई। इसके अंदर कोई एक्सेप्शन नहीं है। अच्छा, फटाफट कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि जो वेन्स हैं वो कैसा ब्लड कैरी करती हैं, और एक एक्सेप्शन बता दो वेन्स की। अब बात करते हैं पल्स की। What is pulse? Pulse rate का मतलब होता है कि कितनी टाइम हमारी जो पल्स है वो बीट कर रही है। अब ये पल्स रेट क्या है और पल्स होती क्या है? देखो यहाँ पर आप अपने हाथ के पास ऐसे करके उंगली रखो, जो आपको डायग्राम के अंदर दिख रहा है, यही हमारी पल्स रेट होती है। अब ये जो पल्स रेट है ना, आपने जनरली डॉक्टर को चेक करते हुए देखा होगा आपकी पल्स रेट, तो ये कितनी होनी चाहिए? 70 टू 80 टाइम्स इसको बीट करना चाहिए पर मिनट। मतलब आपको कुछ ऐसे धक धक करती हुई चीज़ महसूस होगी, ठीक है। अगर आपको अभी महसूस नहीं हो रही तो आप थोड़ा सा वेट करो, जैसे यहाँ पर ऐसे करके लगाना, देखो मुझे फील हो रही है धक धक करते हुए। तो ये कितनी टाइम बीट करनी चाहिए? 70 टू 80 टाइम्स। इसे ही हम लोग बोलते हैं पल्स रेट। अब बात करते हैं हार्ट की। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि हार्ट कुछ इस तरीके का दिखता है, बट एक्चुअली में हार्ट पता है कैसा दिखता है? ऐसा दिखता है रियल हार्ट, सच में ऐसा दिखता है। आप में से कितने बच्चों ने ऐसा पंप देखा है? देखो ये पंप वर्क कैसे करता है। हम इसको ऐसे ऐसे प्रेस कर रहे हैं और देखो इससे पानी निकल रहा है। तो यहाँ पर ये जो पंप है ये क्या कर रहा है? पानी को ज़मीन से ऊपर निकालने का काम कर रहा है। It is pumping the water towards the upward direction. तो इसी तरीके से हमारी बॉडी के अंदर भी एक पंप होता है जो कि ब्लड को अलग-अलग जगह ले, ले जाने का काम करता है, और वो होता है हार्ट। हार्ट जो है ये क्या करता है? पंप करता है ब्लड को हमारी बॉडी के अंदर। किसकी हेल्प से? ब्लड वेसल्स की हेल्प से। अब जो हार्ट है ये कहाँ पर लोकेटेड होता है और कितना साइज होता है हार्ट का? अपनी फिस्ट को इस तरीके से बंद करो, कुछ इस साइज का आपका हार्ट होने वाला है। और लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ कहीं पे प्लेस कर दो, यहीं पर आपका दिल है, लगभग यहीं पर है। तो I hope अब आपको क्लियर होगा। थोड़ा सा लेफ्ट हैंड साइड में आपका हार्ट होता है। जो हार्ट है, हार्ट के अंदर भी 4 चेम्बर्स हैं, मतलब कि 4 पार्ट्स के अंदर हार्ट डिवाइडेड है। 4 कौन-कौन से पार्ट्स हैं? Left atrium, left ventricle, right atrium, right ventricle. आप में से बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि 4 पार्ट्स के अंदर हार्ट क्यों डिवाइडेड है। इस वजह से डिवाइडेड है जिससे कि वो वाला ब्लड जो कि ऑक्सीजन कंटेन करता है वो उस वाले ब्लड से ना मिल जाए जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है। किस लिए डिवाइडेड है 4 पार्ट्स के अंदर? जिससे कि ऑक्सीजन रिच ब्लड किससे ना मिले? कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड से। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि जो राइट एट्रियम है और जो राइट वेंट्रिकल है ये कंटेन करते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, और जो लेफ्ट एट्रियम है और लेफ्ट वेंट्रिकल है ये कंटेन करते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड को। बहुत ही सिंपल है, आपको दिख भी रहा है डायग्राम से। इस डायग्राम से आपको क्या-क्या चीज़ें याद करनी है, ये चार चीज़ें तो ज़रूर से याद करनी है। तो जो हमारा हार्ट है उसकी आपको लोकेशन भी पता चल गई। तो यहाँ पर अब हम पढ़ते हैं हार्ट बीट के बारे में। क्या आप कभी डॉक्टर के पास गए हो और डॉक्टर ने कुछ इस तरीके से आपके पास ये लगाया हो यूं करके? अब ये क्या चीज़ है और इस, इसको डॉक्टर क्यों यूज़ करता है, देखते हैं अभी हम लोग। ये जो चीज़ है इसे हम लोग बोलते हैं स्टेथोस्कोप। ये जो स्टेथोस्कोप होता है इसका इस्तेमाल करके डॉक्टर हमारी हार्ट बीट को सुनता है। हार्ट जो है वो कभी ऐसे करता है और ऐसे करता है, ऐसे करता है और ऐसे करता है। इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन। कॉन्ट्रैक्ट करना मतलब कि कुछ इस तरीके से कर, हो जाता है हार्ट, फिर सुकड़ जाता है, फिर यूं करके खुल जाता है, तो इसको बोलते हैं हम लोग एक्सपेंशन। कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन। तो इसी तरीके से हमारी हार्ट बीट होती है। और हार्ट बीट जो होती है ना, डॉक्टर इस हार्ट बीट को सुनता है ये स्टेथोस्कोप लगाकर। हमारा ह्यूमन हार्ट लगभग 70 टू 80 टाइम्स बीट करता है इन अ मिनट। एक मिनट के अंदर 70 टू 80 टाइम्स हार्ट ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। कभी-कभी जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हो तो ये ज़्यादा भी हो जाता है, 100 टाइम्स पर मिनट पर भी चले जाता है, लेकिन वो कोई खतरे वाली बात नहीं है। क्या सारे एनिमल्स के पास सर्कुलेटरी सिस्टम है? कुछ एनिमल्स जैसे कि हाइड्रा और स्पंजेस के पास ये सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता। जैसे हमने देखा ह्यूमन बींग्स के अंदर तो इतना लंबा चौड़ा सर्कुलेटरी सिस्टम है, बट ये एक ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं हाइड्रा और स्पंजेस जिनके पास कोई सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता। अब हाइड्रा और स्पंजेस दिखते कैसे हैं? ऐसे दिखते हैं। ये रहते कहाँ पर हैं? पानी के अंदर रहते हैं। सर लेकिन इनके पास सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं है तो ये जिंदा कैसे रहते हैं? एक जगह से दूसरी जगह खाने पीने की चीज़ें इनके अंदर जाती कैसे हैं? देखो एक तो इनका साइज़ बहुत ही छोटा होता है, तो इस वजह से खाने पीने की चीज़ें ज़्यादा मैटर नहीं करती हैं। और दूसरी चीज़ कि ये पानी के अंदर रहते हैं, तो पानी के अंदर से ही हर जगह पर पानी प्रेजेंट होता है, इनके आसपास हर जगह पानी प्रेजेंट है, बिकॉज ये पानी के अंदर ही रहते हैं, तो इनको पानी के अंदर से ही पानी भी मिलता रहता है, खाना भी मिलता रहता है, ऑक्सीजन भी मिलती रहती है, सारी चीज़ें मिलती रहती हैं। अब हम पढ़ते हैं एक्सक्रीशन इन एनिमल्स। देखो एक्सक्रीशन क्या पार्ट है। अभी हमने देखा कि कैसे खाने की चीज़ें अलग-अलग जगह पर हमारी बॉडी के अंदर हार्ट, वेसल्स, ये सारी चीज़ें मिलकर ले जा रही हैं। लेकिन कुछ हार्मफुल वेस्ट प्रोडक्ट भी होते हैं जो हमारे सेल्स बनाते हैं। उन हार्मफुल वेस्ट प्रोडक्ट को निकालने के प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एक्सक्रीशन।
Removal, removing of harmful waste product is known as excretion. These waste product, ये जो वेस्ट प्रोडक्ट है ये काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं, जहरीले होते हैं। इस वजह से इनका बॉडी से रिमूव होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये रिमूव नहीं होते तो आपको अलग-अलग तरीके की बीमारी हो सकती है। The process of removal of waste product produced in the cell of the living organism is called excretion. जब भी ये वेस्ट प्रोडक्ट हम लोग निकालते हैं तो इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एक्सक्रीशन। अब बात करते हैं ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। ह्यूमंस के अंदर यानी कि हम इंसानों के अंदर ब्लड से जो वेस्ट मटेरियल निकालने का काम है उसे ही हम लोग बोलते हैं the excretory system in human beings. देखो ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। Pair of kidney, a pair of ureters, a urinary bladder and a urethra. सबसे पहले बात करते हैं किडनी की। देखो किडनी आपको क्लियरली दिख रही होंगी। किडनी से एक पाइप कनेक्टेड है, इसको यूरेटर बोलते हैं। फिर ये पाइप जाकर कहाँ पर जुड़ गया है, यूरिनरी ब्लैडर में, और फिर लास्ट में है यूरेथ्रा। अच्छा एक चीज़ नोटिस करो, किडनी से ये ब्लू वाली वेसल कनेक्टेड है। इस ब्लू वाली वेसल के अंदर होता है वो वाला ब्लड जिसके अंदर बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ यानी कि गंदगी होती है। और फिर जब ये ब्लड किडनी के पास जाता है, किडनी के अंदर जाता है, तो किडनी अच्छे से इस ब्लड को क्लीन कर देती है और इस रेड वाली वेसल के अंदर वापस इस ब्लड को भेज देती है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई हो। तो अब सबसे पहले हम लोग किडनीज के बारे में पढ़ते हैं। किडनी क्या है? दो होती हैं हर ह्यूमन बीइंग के पास किडनियाँ, और किडनी के अंदर एक तरीके से बहुत सारी फिल्ट्रेशन यूनिट्स होती हैं जिसे हम लोग बोलते हैं नेफ्रॉन। देखो किडनी हमारी बॉडी का फिल्टर समझ लो। अब आप सबने बहुत बार ऐसा फिल्टर देखा होगा, इस आरओ के अंदर आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे फिल्टर्स लगे होते हैं। अच्छा ये जो छोटे-छोटे फिल्टर्स हैं ये क्या काम करते हैं सर? पानी को बहुत अच्छे से साफ करने का काम करते हैं। बिल्कुल किडनीज के अंदर भी ऐसे ही बहुत छोटे-छोटे नेफ्रॉन्स होते हैं, और ये नेफ्रॉन भी क्या करते हैं, हमारे ब्लड को क्लीन करने का काम करते हैं। बस ये आरओ क्या चीज़ क्लीन करता है? वाटर को। हमारी किडनियाँ क्या चीज़ क्लीन करती हैं? ब्लड को। अब जो भी गंदा ब्लड होता है या फिर ब्लड के अंदर जो भी गंदगी होती है उसको इस यूरेटर वाले पाइप से किडनी कहाँ पर भेज देती है? यूरिनरी ब्लैडर के अंदर। तो देखो जो यूरिनरी ब्लैडर है उसकी बात करते हैं। जो यूरिनरी ब्लैडर है इसके अंदर सारा वो वेस्ट मटेरियल कलेक्ट हो जाता है जो किडनी ने यूरेटर के थ्रू यहाँ पर भेजा होता है। यूरेटर क्या होता है सर? यूरेटर कुछ भी नहीं होता, एक ट्यूब होता है जो किससे कनेक्टेड होता है? यूरिनरी ब्लैडर से। ये देखो ये एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जो किससे कनेक्टेड है? यूरिनरी ब्लैडर से।
अब यूरिनरी ब्लैडर के अंदर जब यूरिन फिल हो जाती है, यूरिन क्या चीज़ है? टॉयलेट। जब ये टॉयलेट फिल हो जाती है, पूरा भर जाता है आपका यूरिनरी ब्लैडर, तो आपको क्या करना होता है? आपका ब्रेन एक सिग्नल भेजता है कि भैया टॉयलेट आई है, टॉयलेट भागो, टॉयलेट भागो। तभी आप बोलते हो फिर मुझे टॉयलेट जाना है, टॉयलेट जाना है। फिर आप वॉशरूम जाते हो, टॉयलेट कर लेते हो, फिर ये यूरिनरी ब्लैडर खाली हो जाता है और फिर किडनी इसके अंदर दोबारा से यूरिन को फिल कर सकती हैं। कुछ इस तरीके से वर्क करता है हमारा ये पूरा प्रोसेस। जो यूरिन है यानी कि जो हमारी टॉयलेट है वो लगभग 95% वाटर कंसिस्ट करती है, 2.5% यूरिया एंड 2.5% बहुत सारे जो अलग-अलग वेस्ट मटेरियल होते हैं उन्हें। कभी-कभी कुछ लोगों की किडनियाँ खराब भी हो जाती हैं। वाई? क्योंकि कुछ लोग स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंकिंग करते हैं। तो अब ऐसे लोग क्या करें? ऐसे लोग मशीन वाली किडनीज की हेल्प लेते हैं। अब ये जो मशीन वाली किडनी होती है ना, इनका भी यही काम होता है, ब्लड को प्यूरिफाई करना। अब ये जो मशीन वाली किडनी है ना, और यहाँ से ब्लड को प्यूरिफाई कराने वाले प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं डायलिसिस। तो ये जो मशीन वाली किडनी होती है इसे बोलते हैं आर्टिफिशियल, नकली किडनी। अब ये जो नकली किडनी है, यहाँ पर जाता है पूरा ब्लड, अच्छे से ये क्लीन कर देती हैं ब्लड को और फिर साफ ब्लड को बॉडी के अंदर दोबारा भेज देती हैं, और इसी प्रोसेस को डायलिसिस बोलते हैं। डायलिसिस कौन लोग करवाते हैं? जिनकी किडनी खराब हो जाती है। अच्छा, कभी-कभी क्या आपको पसीना आता है? पसीना भी बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि स्वेट के अंदर भी वाटर और कुछ सॉल्ट्स होते हैं। ये जो वाटर और सॉल्ट्स होते हैं ये भी टॉक्सिक मटेरियल से बने हुए होते हैं, टॉक्सिक वेस्ट होता है जो कि हमारी बॉडी से निकल जाता है, रिलीज हो जाता है। तो स्वेट आना भी ज़रूरी है, पसीना आएगा उसके अंदर जो भी टॉक्सिक मटेरियल है वो आपका निकल जाएगा। अब बात करते हैं TransportationinPlants। हमने ह्यूमन बींग्स के अंदर देखा ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है, एक्सक्रीशन कैसे होता है, प्लांट्स के अंदर देखते हैं प्लांट्स के अंदर ट्रांसपोर्टेशन वाटर और मिनरल्स का कैसे होता है। जो रूट्स हैं ये क्या करती हैं, प्लांट्स की वाटर को एब्जॉर्ब करती हैं। वाटर के अंदर ही बहुत सारे ज़रूरत वाले मिनरल्स भी होते हैं, उन्हें भी एब्जॉर्ब कर लेती हैं। वाटर कहाँ से एब्जॉर्ब करती हैं प्लांट्स की रूट? सॉइल से। कुछ इस तरीके का आपकी बुक के अंदर डायग्राम दिया है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो ये कुछ नहीं है, ये है एक रूट जिसको माइक्रोस्कोप के अंडर आपको दिखाया गया है। ये जो रूट है यहाँ पर देखो, सॉइल के अंदर है ये रूट, और यहाँ, यहाँ पर आसपास इसके पानी भी है और यहाँ, यहाँ पर सॉइल भी है। अब ये पानी को एब्जॉर्ब करती रहती हैं रूट्स, और यहीं से ये वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करने के बाद बाकी जितने भी पार्ट्स हैं प्लांट के वहाँ तक पहुँचा देती हैं। रूट्स के पास कैसा स्ट्रक्चर होता है? हेयर लाइक, जैसे हमारे ये बाल है ना, कुछ इस तरीके के ही ये जो रूट्स में आपको निकल, निकलती हुई चीज़ें दिख रही है ना, इन्हें बोलते हैं हम लोग हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो रूट्स के पास है।
रूट से वाटर और मिनरल्स ट्रांसपोर्ट होते हैं प्लांट के अदर पार्ट्स के अंदर, और स्पेशल काइंड के टिश्यूज़ का इस्तेमाल करता है प्लांट इन सारी चीज़ों को पहुंचाने के लिए। अब सेम जैसा हम ह्यूमन बीइंग्स के अंदर वेस्कुलर टिश्यूज़ थे, हमने देखा था ना कि हमारे पास नसें थी ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए। क्या थी हमारे पास? नसें थी, ब्लड वेसल्स थी, और वो भी दो टाइप की थी, आर्टरी और वेन्स। कुछ इसी टाइप से प्लांट्स के पास भी दो टाइप के वेस्कुलर टिश्यूज होते हैं। पहला है जाइलम एंड दूसरा है फ्लोएम। अब जो जाइलम है ये रिस्पॉन्सिबल होता है किसी भी प्लांट के अंदर वाटर और न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, पानी और जो पानी के अंदर के न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए। कैसे जाइलम वाटर को ट्रांसपोर्ट करता है? यूनी डायरेक्शनल वे में। सर यूनी का मतलब क्या होता है? ओनली वन डायरेक्शन के अंदर। देखो रूट से पानी आया और ऊपर चले गया। ये जाइलम कुछ इस तरीके का दिखता है, ऐसा ट्यूब टाइप होता है। इसके अंदर आप देख रहे हो पानी ये ऊपर की तरफ ही जाता है, नीचे की तरफ नहीं आता पानी कभी भी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम लोग यूनिडायरेक्शन। फिर आता है फ्लोएम। फ्लोएम क्या करता है? हमारे पूरे प्लांट के अंदर खाने को ट्रांसपोर्ट करने का काम कौन करता है? फ्लोएम। याद रखना एक बहुत छोटी सी ट्रिक है कि फ्लोएम का फ से फ्लोएम और फ से फूड। अब आपको हमेशा के लिए याद रहेगा कि जो फ्लोएम है वो क्या चीज़ कंटेन करता है, क्या चीज़ ट्रांसपोर्ट करता है, फूड को। फ्लोएम किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? टू ट्रांसपोर्ट द फूड. और फूड को प्रोड्यूस कौन करती है प्लांट के अंदर? लीव्स। देखो यहाँ पर ये जो ऊपर वाली लीव्स हैं इन्होंने खाने को बनाया। अब इन नीचे वाली लीव्स ने बोला रहा है हमें भी भूख लग रही है, हमें भी खाना दे दो। तो फ्लोएम की हेल्प से जो ऊपर वाली लीव्स हैं वो अपने फूड को नीचे भी भेज सकती हैं। क्या पानी ऐसे ऊपर से नीचे जा सकता है? नहीं, पानी सिर्फ नीचे से ऊपर की डायरेक्शन में जाता है, एक ही डायरेक्शन में मूव करता है। लेकिन जो फ्लोएम है वो किस तरीके से कौन सी डायरेक्शन के अंदर फूड को मूव कर सकता है? नीचे भी और ऊपर भी। देखो यहाँ पर एरो भी दे रखा है मैंने और फ्लोएम का डायग्राम भी आपको सिखाया है। तो इसे हम लोग जो ये ऊपर और नीचे खाने की चीज़ें फ्लोएम भेज पाता है, इसे ही हम लोग बोलते हैं कि ये कैसा फ्लो है? बाय डायरेक्शनल फ्लो है। खाने को ऊपर नीचे भेज सकता है, अगर नीचे ज़रूरत है खाने की तो इसे नीचे भी भेज सकता है और ऊपर भी। लेकिन अगर मान लो ये ऊपर वाली लीव्स के पास वाटर प्रेजेंट है और नीचे वाली लीव्स के पास पानी नहीं है, तो वो पानी को नहीं भेज पाएंगी लीव्स। क्यों नहीं भेज पाएंगी ऊपर वाली लीव्स नीचे वाली लीव्स के पास पानी? वाई? बिकॉज जो जाइलम है वो एक ही डायरेक्शन के अंदर वाटर को मूव करता है और वो कौन सी डायरेक्शन है? नीचे से ऊपर। ठीक है, आई होप अब आपको क्लीन क्लियर होगा ये वाला कंसेप्ट। अब हम पढ़ते हैं ट्रांसपीरेशन के बारे में। देखो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग बहुत ज़्यादा खाना खा लेते हैं, बहुत ज़्यादा खाना खा लिया तो हम लोग क्या करते हैं सर, हम लोग उल्टी कर देते हैं या फिर हमें पॉटी आ जाती है, तो ऐसा होता है। लेकिन प्लांट्स क्या करते हैं, कभी-कभी जब प्लांट्स ज़्यादा पानी पी लेते हैं तो वो कैसे निकालते हैं इस पानी को? With the help of transpiration.
The loss, this loss of water in plants takes place through the process of transpiration. अब ट्रांसपीरेशन के अंदर क्या होता है, प्लांट्स के, प्लांट्स की जो लीव्स होती हैं उनके ऊपर छोटे-छोटे छेद होते हैं जिन्हें हम लोग स्टोमेटा बोलते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जब प्लांट ने बहुत ज़्यादा पानी पी लिया तो इन्हीं लीव्स के थ्रू क्या कर देता है, पानी को प्लांट निकाल देता है। यहाँ पर देखो डायग्राम के अंदर आपको दिख रहा होगा कि लीव्स के ऊपर जो स्टोमेटा है उसके थ्रू जो एक्सेस वाटर है, ज़्यादा पानी पी लिया था इस प्लांट ने, उसको ये निकाल रहा है। तो सिर्फ हम लोग ही लालची नहीं है जिनको खाना मतलब टेस्टी टेस्टी दिखता है तो ज़्यादा खा लेते हैं, बल्कि प्लांट्स भी लालची हैं, जब उन्हें ज़्यादा पानी पीने को मिलता है तो ज़्यादा पी लेते हैं, फिर बाद में जब उनसे ये पानी यूज़ नहीं हो पाता तो ट्रांसपीरेशन के थ्रू इस पानी को रिमूव कर देते हैं। देखो यहाँ पर लीव्स के ऊपर जो छोटी-छोटी चीज़ें थी स्टोमेटा, वो वाटर को कैसे रिमूव कर रहे हैं। तो यहीं पर हमारा चैप्टर खत्म होता है। ये क्वेश्चन है आपके लिए, कमेंट सेक्शन के अंदर इसका आंसर करो। अगर आपको इस चैप्टर के सैंपल पेपर चाहिए, नोट्स चाहिए, या फिर आपको शाउट आउट चाहिए, शाउट आउट तो मिलेगा ही आपको, तो आपको सिंपली क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और ज्वाइन करके मेंबर बनना है। मेंबर बनोगे तो आपको ये तीनों चीज़ें मिलने वाली है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके एग्जाम के लिए। और मैं बहुत टाइम से देख रहा हूँ कि आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं करते हो और कमेंट भी नहीं करते हो जो क्वेश्चन मैं पूछता हूँ। तो ये तीनों चीज़ें फटाफट करो। See you in the next video. Like, subscribe, share. Mannu से ज्ञान लेते रहो।